Hello friends, welcome my यूट्यूब channel online classes by S L Jat. Friends, आज की क्लास में हम mewad के प्रमुख शासकों के अंतर्गत महाराणा कुंभा के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। महाराणा कुंभा, इनका जो कार्यकाल था 1433 ईस्वी से 1468 ईस्वी तक। तो विद्यार्थियों, महाराणा मोकल की हत्या हो जाने के बाद महाराणा कुंभा अल्प वयस्क वयस्कावस्था में सन 1433 ईस्वी में chittor के शासक बने। कब बने? 1433 ईस्वी में। महाराणा मोकल की हत्या हो जाने के बाद में वह छोटी उम्र में chittor के शासक बने। 1433 ईस्वी में chittor के शासक यानी mewad के शासक बने 1433 ईस्वी में। कब बने? महाराणा मोकल की हत्या के बाद। महाराणा मोकल की हत्या के बाद। और महाराणा मोकल की हत्या किसने की थी? चाचा और मेरा ने। फिर इसका बदला राव रणमल ने लिया चाचा और मेरा को मार करके। महाराणा कुंभा, इन्हें हिंदू सुरत्राण तथा अभिनव भारताचार्य कहा जाता है। महाराणा कुंभा को क्या कहते हैं? हिंदू सुरत्राण तथा अभिनव भरताचार्य, इन नामों से भी जाना जाता है। महाराणा कुंभा के शासनकाल में मेवाड़ का मांडू के सुल्तान से सन चौदह सौ सैंतीस में सारंगपुर के पास घोर युद्ध हुआ, जिसमें कुंभा विजय हुए। इनके शासनकाल में मांडू के सुल्तान, मांडू के सुल्तान कौन थे? महमूद से सन चौदह सौ सैंतीस में सारंगपुर के पास युद्ध, जिसमें कुंभा विजय कुंभा विजय हुए। सारंगपुर के पास युद्ध हुआ चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में मांडू के सुल्तान महमूद के साथ। इस युद्ध का कारण महाराणा कुंभा द्वारा सुल्तान महमूद खिलजी से चाचा के लड़के महपा पंवार व एका की मांग करना था। किससे? महमूद खिलजी से चाचा के लड़के महपा पंवार व एका की मांग करना था। सुल्तान महमूद अपने शरणागतों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। महाराणा कुंभा ने इस विजय के उपलक्ष्य में अपने उपास्य देव विष्णु के निमित्त चित्तौड़ के किले में विशाल vijaysthambh यानी कीर्ति स्तंभ बनाया। इस सारंगपुर के जो युद्ध हुआ मांडू के सुल्तान महमूद से, इसकी विजय के उपलक्ष्य में उपास्य देव विष्णु के निमित्त विजय हुआ, जिससे उपास्य देव विष्णु के निमित्त चित्तौड़ के किले में किसका निर्माण करवाया? विजय स्तंभ।
vijaysthambh का निर्माण करवाया और vijaysthambh को कीर्ति स्तंभ के नाम से भी जानते हैं। इसका निर्माण करवाया। कीर्ति स्तंभ 1440 ईस्वी में बनवाना शुरू हुआ, जो 1448 ईस्वी में बनकर पूर्ण हुआ। ये जो vijaysthambh था, कीर्ति स्तंभ 1440 ईस्वी में बनना शुरू, जो 1448 ईस्वी में पूर्ण हुआ। इस स्तंभ की ऊंचाई ऊंचाई कितनी है? 120 फीट। इसकी जो ऊंचाई है 120 फीट और इसमें कितनी मंजिलें हैं? 9 मंजिल। कितनी मंजिलें हैं? 9 मंजिलें हैं। 120 फीट ऊंचाई है। इस संपूर्ण vijaysthambh में हिंदू देवी देवताओं की अद्वितीय मूर्तियों एवं हिंदू शैली के अलंकरण से सुशोभित है। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश किसे कहते हैं? कीर्ति स्तंभ को भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है, क्योंकि इसमें हिंदू देवी देवताओं की अद्वितीय मूर्तियां हैं और हिंदू शैली से अलंकृत है, यानी सुशोभित है। इस कारण से इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है। इस स्तंभ निर्माणकर्ता व सूत्रधार जेत्रा और उसके पुत्र नापा, पोमा व पुंजा की देखरेख में बनवाया गया। निर्माणकर्ता कौन था?
vijaysthambh का निर्माण करता व सूत्रधार कौन थे? जेत्रा और उसके पुत्र। पुत्रों में कौन कौन? नापा, पोमा, पुंजा। जेत्रा और उसके पुत्र नापा, पोमा, पुंजा, इनकी देखरेख में कीर्ति स्तंभ बनवाया गया। कुंभा ने कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना करवाई। तो रचयिता कौन थे? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता कौन थे? कवि अत्रि। अत्रि थे, लेकिन इनका निधन हो जाने से इस प्रशस्ति को उनके पुत्र कवि महेश ने 1460 ईस्वी में पूरा किया। मृत्यु होने के बाद इनके पुत्र कवि महेश ने, ये कौन था? कवि महेश, कवि अत्रि का पुत्र था कवि महेश। इसने 1460 ईस्वी में पूरा किया। किसे? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति को। ठीक है, इस चीज का हमें ध्यान रखना है। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना कवि अत्रि ने शुरू की थी और उसके पुत्र महेश ने इसे पूर्ण किया था। महाराणा कुंभा शिल्प शास्त्र के ज्ञाता होने के साथ साथ शिल्प कार्यों में भी बड़े प्रेमी थे। उन्होंने मेवाड़ में 32 किले, अनेक मंदिर व जलाशय बनवाए। कुंभा ने मेवाड़ में 32 किले, Mewar में बत्तीस किले बनवाए, अनेक मंदिर व जलाशय बनवाए। कुंभा ने चित्तौड़ दुर्ग में चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में कुंभ श्याम मंदिर, आदिवराह मंदिर चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में चित्तौड़ दुर्ग में कुंभ श्याम मंदिर, आदिवराह मंदिर ये बनवाए। चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में kumbhalgarh दुर्ग, कुंभ स्वामी मंदिर इनका निर्माण करवाया तथा एकलिंग जी के मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया। एकलिंग जी मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया। इन्होंने चौदह सौ बावन ईस्वी में अचलगढ़ दुर्ग की प्रतिष्ठा की। एवं चौदह सौ बावन में अचलगढ़ दुर्ग की प्रतिष्ठा की एवं अचलेश्वर के पास कुंभ स्वामी मंदिर बनवाया। अचलेश्वर के पास कुंभ स्वामी मंदिर बनवाया। इन्होंने बसंतपुर, ये कहाँ है? सिरोही राज्य में कस्बे को पुनः बसाया। बसंतपुर कस्बे को पुनः बसाया। विद्यार्थियों, kumbhalgarh दुर्ग का प्रमुख शिल्पी मंडन था। kumbhalgarh दुर्ग का प्रमुख शिल्पी कौन था? मंडन। दुर्ग के भीतर कुंभा ने कटारगढ़ बनवाया। kumbhalgarh दुर्ग के भीतर कटारगढ़ बनवाया, जो कुंभा का निवास स्थान था। कुंभा का निवास स्थान। इसके बाद में 1460 ईस्वी में kumbhalgarh प्रशस्ति का रचयिता भी कवि महेश ही था, कवि अत्रि का पुत्र। kumbhalgarh प्रशस्ति इसका रचयिता कौन था? कवि महेश। कवि महेश था kumbhalgarh प्रशस्ति का रचयिता भी, जिसने कीर्तिस्तंभ प्रशस्ति की रचना पूर्ण की थी और kumbhalgarh प्रशस्ति की रचना भी कवि महेश ने ही की थी।
ये कुंभा काल में जो भी निर्माण हुए, इसके बाद में महाराणा कुंभा काल में ही महाराणा कुंभा के काल में रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण भी हुआ। रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण भी हुआ। कब? चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में। किसने निर्माण करवाया? एक जैन श्रेष्ठी दनरक दरनक, जैन श्रेष्ठी था दरनक, इसने चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण भी करवाया। ये कुंभा काल के समय, महाराणा कुंभा के शासनकाल के समय में निर्माण करवाया था। इसी के साथ रणकपुर के चौमुखा मंदिर का निर्माण देपाक नामक शिल्पी के निर्देशन में हुआ। देपाक नामक शिल्पी, इसके निर्देशन में चौमुखा मंदिर का निर्माण हुआ। रणकपुर के चौमुखा मंदिर का निर्माण भी देपाक नामक शिल्पी के निर्देशन में हुआ। तो ये जो भी निर्माण हुए थे महाराणा कुंभा के शासनकाल के समय हुए। अब महाराणा कुंभा के शासनकाल की जो कुछ घटनाएं, जैसे कुछ संधियां, महाराणा कुंभा की विभिन्न रचनाएं, इनके बारे में भी हम अध्ययन करते हैं। चांपानेर की संधि, चांपानेर की संधि मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी और गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन ने महाराणा कुंभा को हराकर उसका मुल्क आपस में बांटने के लिए उस पर एक साथ मिलकर आक्रमण करने हेतु चांपानेर में एक संधि की, जिसे चांपानेर की संधि कहा जाता है। ये किसने की? मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी और गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन, इन दोनों ने मिलकर के महाराणा कुंभा को हराने के लिए हराकर और उसका मुल्क आपस में बांटने के लिए एक साथ मिलकर आक्रमण करने हेतु एक संधि की। वो संधि है चांपानेर की संधि। ये संधि चौदह सौ छप्पन ईस्वी में की गई। किसे हराने के लिए की गई? महाराणा कुंभा को। महाराणा कुंभा को हराने के लिए दोनों मिलकर के महाराणा कुंभा को हराने के लिए चौदह सौ छप्पन ईस्वी में एक संधि की, वो कहलाई चांपानेर की संधि। और चौदह सौ छप्पन ईस्वी में संधि की और चौदह सौ सत्तावन ईस्वी में इन दोनों ने mewad पर आक्रमण किया। चौदह सौ सत्तावन में mewad पर आक्रमण किसने किया? इन दोनों ने मिलकर के mewad पर आक्रमण किया चौदह सौ सत्तावन ईस्वी में, लेकिन वे महाराणा कुंभा को नहीं हरा सके।
महाराणा कुंभा को नहीं हरा सके। तो ये हमें ध्यान में रखना है चांपानेर की संधि चौदह सौ छप्पन ईस्वी में, और उसके एक साल बाद में सुल्तान महमूद खिलजी और सुल्तान कुतुबुद्दीन ने मेवाड़ पर आक्रमण किया, लेकिन वे महाराणा को नहीं हरा सके। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने महाराणा कुंभा के बारे में अध्ययन किया। इससे अगली क्लास में हम महाराणा द्वारा रचित, महाराणा कुंभा द्वारा रचित विभिन्न ग्रंथ के बारे में अध्ययन करेंगे और महाराणा कुंभा के राज्याश्रित विद्वान कलाकार कौन-कौन थे, इनके बारे में हम अगली क्लास में अध्ययन करेंगे। तो विद्यार्थियों, आज के लिए काफ़ी, मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.